गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, और आज संडे है। संडे के दिन आज मैंने ब्रेकफास्ट नहीं बनाया था क्योंकि सुबह साफ़ सफाई और इस सब में टाइम लग गया और कमल जी छत धो रहे थे क्योंकि आजकल हमारे यहाँ बहुत धूल आती है। हम लोग का जो दिल्ली है अब धूल स्पेशलिस्ट दिल्ली बन चुकी है, इतनी धूल आती है ना कि अभी जैसे कि छत धो लो फिर उसके थोड़ी देर बाद फिर से वैसे ही हो जाता है। और मैं दूसरे काम कर रही थी कि बालकनी वगैरह की सफाई बहुत ज़्यादा हो जाती है, पौधे वगैरह को पोंछना और साफ़ करना। फिर फ्रूट्स वगैरह खाए थे इन लोगों ने। उसके बाद मैंने सोचा आज ब्रंच बनाती हूँ और इसमें मैंने गेहूँ के आटे में मक्की का आटा मिक्स किया है, जो कि यश को नहीं पता है, क्योंकि ऐसे अगर मैं मक्की का या बाजरे का आटा बनाती हूँ ना तो बहुत ज़्यादा कलेश करता है। कलेश नहीं करता मतलब खाते समय बोलता है अपनी मर्ज़ी से जो बना अच्छा लगता है आप लोगों को वही बनाते हो, मेरी मर्ज़ी का कोई ध्यान नहीं रखता। तो आ, मतलब एक तरह से ताने मारता है। तभी मैंने सोचा कि उसको पता भी ना चले। तो जैसे कि अगर आप लोगों को भी लगता है ना कि बच्चे इस टाइप से नौटंकी करते हैं और थोड़ा डिफ़िकल्ट भी होता है, अगर आप मक्की का आटा रेगुलर बनाएं तो उसमें थोड़ा सा झंझट होता है, पानी गर्म करके उसको थोड़ी देर छोड़ो। और इसमें क्या होता है, गेहूं का आटा थोड़ा मिक्स कर देंगे तो आपको बेनिफिट तो मिल ही जाएगा और मक्की के आटे का, और साथ में जो नॉर्मल रोटी जैसी लगेगी थोड़ी सॉफ्ट भी हो जाएगी। और मोटा अनाज मिक्स कर देने से ये हो जाता है ना कि डाइजेशन अच्छा होता है, और ख़ास करके जो लोग डायबिटिक हैं उन लोगों के लिए भी सही रहता है क्योंकि ये अचानक से शुगर को स्पाइक नहीं करता है। तो जैसे कि कोई भी मोटा अनाज, खास करके बाजरा वगैरह का मैंने बहुत ज़्यादा देखा है इफ़ेक्ट। तो बाजरे का तो अभी ख़त्म है मेरे पास आटा, वो ही मंगाऊंगी। और जैसे मैंने यश को बोला कि देखो मैंने आज ना मोरिंगा मिक्स किया ना कुछ मिक्स किया, और बिल्कुल आपके लिए सिंपल बनाया मैंने पराठा, तो खुश हो गया। उसे क्या पता मैंने क्या मिक्स किया है। तो ये मैंने आज हम लोगों का ब्रंच है, इसमें सलाद है, रायता है और ये आलू का भुजिया है जिसमें पाँच फोड़न डाला है और पराठे हैं। खाना खाने के बाद फिर मैं छत पे आके कपड़े उतार रही हूँ और धूप का तो आजकल पता ही नहीं होता, लेकिन जल्दी फैला देने से ये हो जाता है कि सूख जाते हैं दो तीन बजे तक कपड़े। फिर मैंने बर्तन वगैरह धोने के बाद फिर मैं कपड़े लेने आ गई हूँ, क्योंकि खाना खाने के बाद अगर आपको लगता है ना कि थोड़ा भी आलस जैसा लगता है ना, तो कुछ ऐसा काम कर लो जिसमें आपको बैठने का काम ना हो, तो वो सही रहता है। उसके बाद यश ने कॉफ़ी बनाई थी, तो मैंने सोचा कॉफ़ी पी लेती हूँ क्योंकि वैसे भी ठंड हो रही है। और उसके बाद शाम को मैं बना रही हूँ हलवा सूजी का। तो मैं कोशिश करती हूँ फिर से कि जैसे कि सनसेट से पहले ही खा लूँ, लेकिन इन लोगों के चक्कर में ना साढ़े छः सात बज ही जाते हैं। लेकिन मैं सोच रही हूँ कि जैसे कि हलवा बना रही हूँ ना, थोड़ा ज़्यादा बना लूँगी और मैं यही खा लूँगी और इन लोगों के लिए फिर खाना बना दूँगी। क्योंकि अगर मैं जैसे कि लेट से खाती हूँ ना तो उससे मुझे लगता है कि अपने अंदर थोड़ा सा ये लगता है कि आलस जैसा लगता है। और जैसे जिन लोगों का वात वगैरह बढ़ने की प्रॉब्लम होती है तो उनको भी पैर वगैरह में दिक्कत होती है। और ये मैंने कुछ सामान मंगाया था ब्लिंकिट से, तो इसमें भी मक्की का आटा मैंने मंगाया और ये थोड़ा सा मुझे महंगा पड़ गया, ये उसका है ट्वेंटी फोर मिंत्रा का, क्योंकि यही वाला अवेलेबल था अभी और बाकी ख़त्म हो गया था। और कमल जी भी मंदिर से आ गए हैं क्योंकि संडे को मंदिर जाते हैं।
और फिर इन लोगों के लिए मैं खाना बना रही हूँ, ये चावल बना रही हूँ, इसमें मैंने पनीर बनाया है। और दिन में मैंने रोटी बनाई थी ना तो कमल जी को अच्छा नहीं लग रहा <laughs> मतलब उनको जब तक चावल ना खाए ना तब तक उनको लगता रहता है कि खाना खाया ही नहीं है। तो ये सब्जियाँ वगैरह डाल के मैं बना रही हूँ और मैं तो वही खा चुकी हलवा, फिर मैंने सोचा कि अब नहीं खाऊंगी। और उसके बाद जैसे कि हम लोगों का आपने देखा होगा जिन घरों में lunch और Dinner अगर लेट से करते हैं ना तो बॉडी में प्रॉब्लम्स तो जो होती हैं वो होती ही हैं, लेकिन उन घरों में ना काम है ना आप देखोगे कि सिस्टमेटिक तरीके से नहीं हो पाता, मतलब टाइम आपको मिलेगा ही नहीं काम का। और ये मैंने नोटिस किया कि जब मैं कभी अगर lunch हमारा लेट होता है उस दिन ऐसा लगता है टाइम पता नहीं कहाँ चला गया, ऐसा लगता है हर कुछ हमारा रिवॉल्व हो रहा हो उसी lunch और Dinner के अराउंड, और मतलब खाने के अराउंड ही सब कुछ <laughs> लगता है रिवॉल्व हो रहा हो। तो इसलिए अगर आप Dinner जल्दी कर लेंगे ना तो उसके बाद आपको लगेगा कि बहुत सारा टाइम है, बहुत कुछ अभी आपके पास टाइम बचा हुआ है, आप बहुत कुछ कर सकते हैं। तो इसीलिए जैसे कि मैं Dinner ये लोग मैक्सिमम साढ़े छः पौने सात तक कर, कर लेंगे, तो उसके बाद का जैसे मैं बर्तन फटाफट से निपटा लूँगी, उसके बाद मेरे पास टाइम ही टाइम बच जाएगा। उसके बाद मैं मोस्टली क्या करती हूँ ना, बैठ के बुक वगैरह पढ़ती हूँ, जैसे बर्तन वगैरह धोने के बाद। लेकिन अगर कभी कुछ एक्स्ट्रा काम रहता है ना, जैसे किचन से रिलेटेड या कुछ और ही अपना ही कोई काम, तो वो मैं निपटा लेती हूँ, तो इससे आसान हो जाता है। और सबसे बड़ी बात है कि जैसे कि हम जल्दी खाना खाते हैं तो उससे हमारी हेल्थ भी सही रहती है और घर का माहौल भी सही रहता है। और बस इसमें मैंने आज वाइट राइस डाले हैं क्योंकि यश को वाइट राइस पसंद है, तो मैंने सोचा कि एक तो चावल बना रही हूँ, चावल उसको नहीं पसंद है, इन दोनों का ना समझ में ही नहीं आता, एक को कुछ पसंद है दूसरे को कुछ पसंद है, और मुझे <laughs> जो ये लोग खाते हैं वही मैं खा लेती हूँ। तो बस इसको मैंने ढक दिया और चावल जब ऑलमोस्ट पक जाएंगे ना उसके बाद मैं इसमें पनीर डालूंगी। और ये मैंने घर का बनाया है, तो घर का जैसे कि आप दूध अगर मंगवाते हैं तो उससे बनाएंगे पनीर तो उसका टेस्ट काफ़ी अलग होता है। तो मैं इसको फ्रेश बना के इसमें डाल देती हूँ। तो बस ये बनने वाला है और ज़्यादा झंझट भी नहीं आज मैंने किया, क्योंकि सब्जियाँ सारी इसमें मैंने डाल दी, तो सब्जियों का भी काम हो गया और चावल है। और ये बन के कुछ इस तरीके का है। और ये चावल बहुत ज़्यादा लंबे वाले नहीं हैं तो इसीलिए उतने ज़्यादा लंबे लंबे नहीं दिख रहे, लेकिन हाँ इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और इन लोगों को खाना देने के बाद फिर मैं शाम को जैसे बर्तन वगैरह धोने के बाद फिर मैं नहाने के बाद और जो मेरा शाम का इवनिंग रिचुअल होता है जो भी पूजा वगैरह का वो करने के बाद फिर मैंने सोचा कि जो कुछ स्नैक्स वगैरह बनाने हैं घर में वो बना के रख देती हूँ। तो इसके लिए मैं पहले तो एक साइड में काजू वो कर रही हूँ, रोस्ट कर रही हूँ, क्योंकि यश काफ़ी दिनों से कह रहा था काजू भून दो भून दो, क्योंकि पानी में अगर आप काजू वो करते हो ना, सोक करते हो, तो फिर उसका टेस्ट वो नहीं रह जाता। तो या तो रोस्ट करके खाना चाहिए या तो सोक करके, तो मैं सोच रही हूँ रोस्ट करके ही खाते हैं। तो पहले मैंने इसमें नमक डाला है काफ़ी सारा जिससे कि ये जले ना और अच्छी तरीके से इवनली ये रोस्ट हो जाए। और उसके बाद जब हमें मसाले वसाले डालने होंगे तो हम अपनी टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। तो मैं बहुत ज़्यादा मसाले इसमें नहीं डालूँगी। और दूसरी साइड मैंने मूंगफली डाली और इसको मैंने जाली से इसलिए ढक, ढका है ना क्योंकि मूंगफली फिर उड़ती है और <laughs> उसके बाद फिर पूरे घर में वो फैलेगी, इसलिए मैंने ढक दिया था और मूंगफली हो चुकी है। उसके बाद जो पोहा होता है ना तो उसको मैं भून के रख लूँगी, क्योंकि कई बार ऐसा होता है ना जैसे शाम वगैरह के टाइम में भूख लगती है और टाइम नहीं होता, तो उस समय हम लोग कुछ उल्टा पुल्टा खा लेते हैं, जैसे चिप्स हो गया या और भी बहुत तरह की इस टाइप की चीज़ें जंक खाते हैं। तो इससे बेटर है घर में कुछ बना के रख लूँ। तो ये ख़त्म हो गया था सारा कुछ, तो मैंने सोचा बना लेती हूँ। तो आज मैं नमकीन बना रही हूँ, कल मीठा देखती हूँ टाइम मिलेगा तो। तो बस इसको मैं छान लूँगी। इस परात में डाल लिया मैंने, जो एक्स्ट्रा नमक है, एक्स्ट्रा क्या जो भी नमक है इसमें से निकल जाएगा। और ये काजू में हमने कुछ भी घी वगैरह अभी नहीं डाला था तो इसलिए नमक इसमें स्टिक नहीं होएगा। इसी तरीके से हम बादाम को भी रोस्ट कर सकते हैं। और उसके बाद चाहे तो आप इसको ऐसे भी रख सकते हैं और चाहे तो इसको थोड़ा सा आप टेस्टी बनाने के लिए इसमें जैसे कि मसाले वगैरह के साथ इसको फिर से कर सकते हैं, हल्का सा भून सकते हैं। तो ये हमारा काजू मैंने इसको निकाल लिया नमक से, नमक हम इसको यूज़ कर लेंगे बाद में। अब मैंने इसमें पैन में थोड़ा सा घी लिया है और उसके बाद मैं इसमें मसाले डालूंगी। आप चाहे तो इसमें मिर्च पाउडर वगैरह भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं इसमें सिर्फ नमक और चाट मसाला डालूंगी ताकि मिर्च ना लगे और टेस्ट सही रहे। यश तो कह रहा था ये मसाले डालो वो मसाले, मैंने कहा कि फिर फ़ायदा क्या है ड्राई फ्रूट खाने का। बस ये मैंने चाट मसाला और नमक डाला है और उसके बाद एक दो मिनट हम इसे मीडियम टू लो फ्लेम पे इस तरीके से चलाएंगे, जिससे कि ये भुन तो पहले ही चुके थे काजू हमारे, जिससे कि ये पूरा मसाला इसमें अच्छी तरीके से लग जाए और इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। फिर इसको मैंने गैस पे ही छोड़ दिया है कुछ देर। और इधर मैं ये पोहा जो होता है वो डाल रही हूँ और ये मैंने एक साथ ज़्यादा डाल दिया कढ़ाई में। कढ़ाई में बड़ी वाली निकालना सोच रही थी, लेकिन फिर आलस के चक्कर में मैंने निकाला नहीं, मैंने इसी में वो डाल दिया। अब इसको तब तक हमें चलाते रहना है जब तक ये अच्छी तरीके से भुन ना जाए। और ये काजू भी ऑलमोस्ट होने वाले हैं। और हम लोग के यहाँ तो इस टाइप के जो स्नैक्स होते हैं ना वो काफ़ी पॉपुलर हैं, जैसे कि ये जो पोहा का जो मैं इसको भून के बना रही हूँ, तो जैसे इसमें आप बहुत सारे मसाले डाल सकते हैं। मैं नमक डालूँगी और हरी मिर्च काट के डाले मैंने। और इधर हमारे काजू तैयार हो गए, ये ठंडे हो जाएंगे तो उसको जार में रख लूँगी मैं। और इसमें मैंने हरी मिर्च और थोड़ा सा चाट मसाला डाला है। आप चाहें तो बाद में लाल मिर्च वगैरह डाल सकते हैं, पहले डालेंगे तो लाल मिर्च जलने से फिर वो बिल्कुल ही गले में लगेगा। बस इसको अब तब तक चलाते जाना है मीडियम टू हाई फ्लेम पे, जब तक ये अच्छी तरीके से भुन ना जाए। और इसमें काफ़ी टाइम लगता है। उसके बाद मैंने ये चने थे मेरे पास, तो ये पहले से ही भुने हुए चने हैं, तो ये मैंने डाल रही हूँ। तो यश मुझे दे रहा है और मैं बीच में इसलिए निकाल नहीं रही हूँ खुद से, नहीं तो ये फिर जलने का रहता है। और इसको चलाने में बहुत मेहनत लगती है। और इधर देख रहे होंगे आप पूरा बिखरा हुआ है, तो ये कंटिन्यूसली मैं चला रही हूँ। तो बर्तन ज़्यादा बड़ा नहीं है, कढ़ाई ज़्यादा बड़ी नहीं है और ये सामान ज़्यादा है, इसलिए थोड़ा सा वो हो गया, बिखर गया है।
लेकिन ये होता है अपने घर में तसल्ली होती है कि कोई डांटने वाला नहीं है। <laughs> तो बस अब इसको मैंने बाहर इधर प्लेट में रख दिया है, जिससे कि ये ठंडा हो जाए, ताकि इसको मैं जार में डाल लूँ। और इस टाइप के जो स्नैक्स होते हैं ना, ये मतलब हमेशा ही सही लगते हैं। और दूसरी साइड मैंने मुरमुरे को भी मसाले, थोड़ा से घी और नमक, चाट मसाला वगैरह डाल के भून लिया था, उसमें ये वाला जो पोहे का बनाया था वो मिक्स कर दिया। तो दो तरह के ये हमारे बन गए। और उसके बाद जो काजू था वो अलग, खैर काजू को तो वैसे हम नहीं खा सकते इतना ज़्यादा, खाने में तो सही लगेगा लेकिन <laughs> काफ़ी हैवी होता है। तो ये हमारा तैयार हो गया। उसके बाद मैं सोच रही थी मखाने का भी बनाने का, लेकिन फिर मैंने सोचा वो बाद में किसी और दिन बना लूँगी। तो इसको मैं ठंडा होने तक रख रही हूँ बाहर, और जब ठंडा हो जाएगा फिर इसको मैं जार में भर दूँगी। तो ये मैंने जार में भर दिया, एक जार मैं यश को ऊपर दे दूँगी ताकि उसे जब भूख लगे तो चिप्स वगैरह ना खाए। और किचन का ये हाल हो रखा है, मैं इसको फटाफट से क्लीन कर लेती हूँ। और सही में ऐसा होता है ना कि अगर जैसे कि मदर इन लॉ हो तो वो तो बहुत डांटेगी अगर इस तरीके से हम काम करें, तो ये जल्दबाजी का किया हुआ काम है। लेकिन ये है कि अपने घर में कोई डांटने वाला नहीं होता। लेकिन ये होता है कि जब हमारी भी बहू आएगी ना तो फिर हम वो चीज़ भूल जाते हैं, फिर हम दूसरों को डांटने लग जाते हैं। तो कोई भी काम करे ना तो उसको थोड़ा सा लिबर्टी देनी चाहिए। और इधर मैं मेथी का वो कर रही हूँ, मेथी थोड़ा सा उबाल के पानी में, उसके बाद सर में मेहंदी लगाने का। और ये एक डेढ़ चम्मच मेथी मैंने इधर रखी है पानी में भिगोने के लिए, भिगो के इसे रख दूँगी। आप लोग पूछ रहे थे ना मेथी कैसे लेते हो, तो ये इसको पानी में भिगो देती हूँ और फिर सुबह सुबह कमल जी इसको पी लेते हैं बिना उबाले हुए, क्योंकि रात भर में तो जो भी पानी में इसके मेथी के जो भी गुण होते हैं वो सारे आ ही जाते होंगे। और ये मेहंदी जो है ये चांदनी चौक की लोकल मेहंदी है, तो इसको मैंने डब्बे में भर लिया, नहीं तो इधर उधर भटक रहा था इसका पैकेट। और मेहंदी मेहंदी कह रही हूँ, मेथी का जो पानी था ना वो उबल चुका है, तो फिर मैंने इसमें डाल लिया और इसको मैं रात भर इस तरीके से छोड़ दूँगी और सुबह मैं लगा लूँगी, क्योंकि काफ़ी टाइम से मैं सोच रही थी अब ज़्यादा ठंड आएगी फिर तो लगा नहीं पाऊँगी।
सारा काम अब हो चुका है और उसके बाद अब थोड़ी देर मैं पढ़ूँगी और उसके बाद मैं जो भी मुझे जाप वगैरह करना होता है सब मैं कर चुकी हूँ और अभी काफ़ी टाइम है। तो अभी मैं दिखाती हूँ आपको मेरा कहाँ गया? ये प्लानर और इसके हिसाब से तो पूरा नहीं चल पाती हूँ। <laughs> क्योंकि जैसे हम खुद लिखते हैं और प्लानर के अंदर जैसे कॉलम्स बने होते हैं उसमें लिखते हैं ना तो उसमें लगता है कि अच्छे से अच्छा लिख लो। तो फिर कई बार ऐसा हो जाता है ना कि कुछ काम ज़्यादा मतलब दूसरा अर्जेंट लगता है तो फिर वो कर लेते हैं। लेकिन ये होता है कि प्लानर रहने से थोड़ा सा एक रफ आइडिया रहता है और जैसे कि जो तिथि वगैरह है वो सारे चीज़ें आप साथ में नोट करेंगे ना तो फिर आपको मतलब कुछ टाइम के बाद आपको एक ट्रैक रहेगा कि हाँ इस दिन मतलब एक पर्टिकुलर डेट पे आपको ज़्यादा अच्छा लगता है, किसी दिन आपको अच्छा नहीं लगता, मतलब सब कुछ सही होते हुए भी थोड़ा मन उदास सा लगता है। मतलब बहुत सारी चीज़ें आप इससे ट्रैक कर सकते हैं। जैसे कि अगर आप इसमें आ, मतलब जो भी चीज़ें आप लिखते रहे सारा कुछ और डेट वगैरह सब कुछ। एक मिनट रुक के मैं दिखाती हूँ आपको। इस टाइप का है ये प्लानर, ये है।
तो अभी तो मैंने इसे रिसेंटली यूज़ करना शुरू किया, उससे पहले तो मैं प्लेन डायरी में लिखती थी सारा कुछ जो मुझे करना होता था, उसमें से कुछ टास्क अचीव हो पाते थे, कुछ नहीं, क्योंकि अगर हंड्रेड परसेंट हमने अचीव कर लिया तो फिर तो हम बन जाएंगे बिल्कुल ही सुपर हीरो। <laughs> तो खैर अब लिखना है मुझे कल के लिए, देखती हूँ कितना हो पाता है। और, और जैसा प्लानर मेरे पास है, मैंने यश के लिए भी लिया है ताकि जैसे कि वो भी अपना सब कुछ लिख सके, उससे उसके लिए भी आसान होगा कि उन चीज़ों को फॉलो करना और बाद में वो ट्रैक कर सकेगा कि हाँ कहाँ क्या मिस्टेक हुई, कहाँ इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है। तो आप भी मतलब इस टाइप का प्लानर खुद के लिए भी ले सकते हैं, अपने बच्चों के लिए भी ले सकते हैं। तो चलिए अब मैं अब जो मुझे कल का काम है वो मैं प्लानर में लिख लेती हूँ और इस ब्लॉग को यहीं पे एंड करती हूँ। मिलती हूँ आपसे नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।